वी गौट योर पेमेंट, ओके वाली ब्लू कलर की बटन है जो इस पर क्लिक कर देना है, थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा, ट्रांजक्शन सक्सेस्फुली का मैसिस देखने के लिए मिल जाएगा, ओके पर क्लिक कर ये, हमारा जो बैलेंस है सक्सेस्फुल हमारे इस वैलेट में ऐड हो चुका है, बैक आ जाता हूँ, और यहाँ पर नीचे की तरफ स्क्रॉल करता हूँ, एक प्रिपेड रिचार्ज के नाम से एक ओप्सन देखने के लिए मिल जाएगा, इस पर मैं भी क्लिक कर देता हूँ, आपको भी क्लिक करना है, अपना ओपरेटर सेलेक्ट कर क्लिक किया, इसके बाद यहाँ कांटिनिउ पर क्लिक किया, तो 4 सेकंड का वेट किया, बस मात्र 24 सेकंड का वेट किया, और इस तरह का मैस्यज देखने के Лिए मिल गया, इसमें लिखा हुए य作 में दीखा हूँ, और जो भी करेंट बैलेंस बचा हूँ दिखा दिया, तो आप देखेंगे कि 21.570 यानि कि 21.560 रुपय का जो बैलेंस है वो अभी हमारे काउंट में बचा है यही हमारे जो कमीशन दोस्तों यहाँ पर इंस्टेंट हमारे वैलेट में आइड हो चुका है चली मैं आपको रिचार्ज की जो हिस्ट्री दिखा देता हूं नीचे की अब मैं आपको बताऊँगो कि आप लोग इस अप्लिकेशन को कैसे डाउनलोड करेंगे कैसे इंस्टाल करेंगे आपको आपके मुबाइल में प्ले स्टोर नाम का एक एप्लिकेशन मिल जाएगा उसे ओपन करेंगे और उसके सर्च बॉक्स में आप टाइप करिए रियल प्लस डाउनलोड है केवल 9 MB का एप्लिकेशन है इस ग्रीन कलर की इंस्टाल बटन पर क्लिक करके इस एप्लिकेशन को डाउनलोड कर लिन है 100% एप्लिकेशन डाउनलोड होने के बाद यह जो ओपन का ओप्सन है आपको ग्रीन दिख जाएगा इस पर क्लिक कर दीजेगा त जो interface से देखने के लिए मिल जागा पर आप यहाँ पर नए होंगे तो आपको यहाँ नीचे सबसे देखने के लिए मिल जागा do not have an account इस वाले option पर आपको click कर देना है आप जैसे ही इस वाले option पर click करेंगे तो आप registration के page पर इस तरह से पहुँच जाएंगे यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना mobile number दर्ज करना होगा आपको अपनी एक email id डाल देनी होगी आपको अपना नाम डालना होगा जो भी username आप अपने हिसाब से बनाना चाहते हैं वो डालिये condition को accept कर यह register वाले option पर click कर देंगे तो यहाँ पर आपको 2-4 second का wait करना होगा यहाँ पर आपको your registration done successfully please go to login इस तरह का जो message देखने के लिए मिल जाएगा आपको थोड़ा 2-4 second का wait करना होगा आपके mobile पर एक message आ जाएगा दोस्तो अब आप देखेंगी कि एक दो second में ही यहाँ पर आप देख सकते हैं जो message वो मेरे number पर आ चुका है इसमें मुझे मेरी user ID और pin code भेज़ दिया गया है इस user ID और pin code की सहायता से ही मैं इस application में login करूँगा और इस application का जो lab है वो हम ले सक आपको best लगा होगा किसी भी प्रकार की जानकारी आपको अन तरह की चाहिए तो आप नीचे comment box में comment करके पूँच सकते हैं चलिए मैं login कर लेता हूँ तो यहाँ पर देखती है जैसे ही मैंने login कर लिए login successful हो चुका है इस app में आपको बहुत सारी services देखने के लिए मिल ले option पर click करके आपने profile को भी edit कर सकते हैं यहाँ पर आपको whatsapp chat का भी option दे दिया जाता है किसी भी प्रकार की समस्य होती है तो आप directly इन से whatsapp पर बात कर सकते हैं काल के रिए भी request कर सकते हैं I hope कि मेरे दौरत दी गई जानकारी आपको समझ में आ गई होगी वीडियो के अंत